दोस्तों मैथ का कोई भी चैप्टर उठा लीजिए, आपको एक चीज करनी ही करनी है, एक चीज करनी ही करनी है। ध्यान से सुनेंगे वो क्या करना है, कैलकुलेशन। कैलकुलेशन से हम नहीं बच सकते, चाहे हमें ट्रिक पता हो, फार्मूले पता हो या फिर कॉन्सेप्ट पता हो, तो हमको कैलकुलेशन करना ही करना है। कोई भी मैथ का चैप्टर होगा, कोई भी मैथ का क्वेश्चन होगा, तो जिसको कैलकुलेशन की स्पीड ज़्यादा है वो प्रश्नों को ज़्यादा करेगा, जिसको नहीं पता है वो प्रश्नों को थोड़ा कम करेगा। मान लीजिए आपको हम मान लेते हैं कि बेसिक मेथड से आपने प्रश्नों को सॉल्व किया, आपका तो आंसर तो आना ही आना है, वैसे भी आएगा, लेकिन आपका उसमें टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा। तो टाइम किस प्रकार से हम बचाएं, तो बचाएंगे कैलकुलेशन स्पीड से। तो दोस्तों अभी तक जो हम आज आप सभी लोगों को ये वीडियो बताएंगे उसमें हमारी 7 ट्रिक्स हैं, उससे आपका कैलकुलेशन बहुत ही तेज हो जाएगा दोस्तों, जिससे आपकी कैलकुलेशन में गलती भी नहीं होगी। मात्र 2 सेकेंड 2 स्टेप और आपका आंसर तुरंत आपके सामने होगा। दोस्तों कैलकुलेटर से भी तेज कैलकुलेशन करेंगे, ये आप सभी लोगों से हमारा वादा है। बस वीडियो को आप सभी लोगों को अंत तक देखना है। तो दोस्तों हमने 7 ट्रिक्स बताई हुई हैं, तो ट्रिक्स अगर आपको आप आसानी से देखोगे, एक बार आप अभी देख लीजिए, एक बार एग्जाम से पहले या पढ़ने से पहले आप देख लेंगे और उसको प्रयोग करते जाएंगे तो आपकी कैलकुलेशन एकदम बेहतर से बेहतर होती चली जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आप सभी लोगों का स्वागत है स्टडी विद शिरोमणि इंस्टीट्यूट पर। तरीका हमने बनाया हुआ है वो हमारा है दोस्तों कि ऐसे नंबरों का स्क्वायर जैसे हमको निकालना पड़ सकता है कि जो कि एंडिंग उनकी 5 से हो, यानी कि ऐसे नंबरों का स्क्वायर हम निकालेंगे कि जिनकी एंडिंग क्या होगी। How to find the square of a number ending with 5। जैसे कि फिर से एक बार पढ़ते हैं, how to find the square of a number ending with 5। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हमने लिखा 25, इसको हमको स्क्वायर करना है, ये ट्रिक नंबर हमारी 1 है, ट्रिक नंबर 1 है। जैसे 25 का स्क्वायर निकालना हो, और ये भी बताएंगे कि इस ट्रिक का यूज किस किस चैप्टर में होता है और किस प्रकार से हम करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को आपको पूरी देखना है। आज एक बार वीडियो को देख लीजिए, एक बार एग्जाम से जाने से पहले, और इसकी प्रैक्टिस कीजिए, आपकी कैलकुलेशन स्पीड आपकी फास्ट होती चली जाएगी। तो दोस्तों देखिए 25 का हमको स्क्वायर करना है, तो 25 का पहला काम हम क्या करेंगे, 5 का स्क्वायर हमको पता होता है 25 होता है, इसमें कोई हैरानी की बात नहीं, 5 25 25, ये आप शुरू से पढ़ते चले आ रहे हैं। इसके बाद हमारा क्या करना है, यहाँ पे जो अगला नंबर इसके बाएं तरफ वाला होगा हमारा 2 है, बस इससे एक बढ़ करके गुणा करा देंगे, यानी कि 2 का गुणा 3 में करा देंगे तो 2 3 6 और 25 का स्क्वायर हमारा 625 आ गया। अब मान लेते हैं हमारा क्या है, जैसे कि दूसरा ले लीजिए, हम ले लेते हैं 45, 45 हमने ले लिया। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या बताया, पहले 5 का आप स्क्वायर कर लीजिए, कितना होगा, 50 25 होता है। फिर उसके बाद हमने क्या बताया, 4 का 1, 4 यहाँ पे लिखिए, एक इससे बढ़ा करके गुणा कर दीजिए। ये सब आपको मन में करना है, बस आपको बता रहे हैं तो इसलिए इस चीज़ों को लिखा जा रहा है। तो देखिए दोस्तों 4 पंचे कितना होगा, 20 होगा, यानी कि 20 25 इसका स्क्वायर आ जाएगा 45 का स्क्वायर। अब ऐसे और आगे बढ़ते हैं, जैसे हम ले लिए 75 का ले लिए, 75 का हमको स्क्वायर करना है, तो हम क्या करेंगे, 50 25 लिखेंगे और यहाँ पे 7 का गुणा 1 आगे कर देंगे, 7 8 56, यानी कि 56 25 इसका स्क्वायर हो गया। अब इसी प्रकार से ये तो हो गया कि हम कैसे निकालेंगे कि जिनकी एंडिंग 5 से हो। ये है कि एंडिंग विथ 5, ये तब स्क्वायर हमारा ट्रिक काम करेगा और दूसरों के लिए नहीं। लेकिन तो अब आप कहेंगे कि आप ऐसी कोई ट्रिक बताइए कि जो सभी नंबरों के लिए लागू हो, सभी नंबरों का हम स्क्वायर निकाल सकते हैं, तो ज़रूर है, उसके लिए हैरानी की बात नहीं। देखिए यहाँ पे हमारा जो अगला हमने बनाया हुआ है ट्रिक नंबर 2। अब जैसे कि आप पहले, इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि इनका यूज हम कहाँ पे करते हैं। जैसे कि देखिए मेंसुरेशन में आप देखते हैं इस प्रकार के फार्मूलों को pi r square, pi r square h। तो आप यहाँ पे देखेंगे रेडियस आपको मान ले लीजिए दे दिया 2.5, तो इस रेडियस को हमको निकालने के लिए जैसे are square है तो हम क्या करेंगे 2.5 मल्टीप्लाइड बाई 2.5, तो इस <coughs> आप यहाँ से गुणा इसका कराएंगे 2.5 गुणे 2.5 का, तो यहाँ पे देखिए आपका टाइम ज़्यादा लगेगा। तो आप क्या करिए, सीधा सीधा स्क्वायर करिए 2.5 का स्क्वायर यानी कि 25 का, और 25 का यहाँ पे जिस प्रकार से करते हैं आप ऐसे कीजिए 55 25 हो गया और ये 2 का गुणा 3 में कराएंगे, एक बढ़ के कराते हैं, 2 3 6 हो गया। अब यहाँ पे गुणा है तो 2 बार होगा तो 0.5 2.5 गुणे 2.5 यानी कि एक अंक यहाँ पे एक अंक यहाँ पे जुड़ जाएगा, कितना आ जाएगा 6.25, यानी कि ये इसका हमारा आंसर हो गया, आपका टाइम बच गया। तो ये हुआ कि हम इसका यूज़ कहाँ पे करेंगे। अब हम चलते हैं ट्रिक नंबर 2 पर, जो कि हमने क्या कहा कि ऐसी ट्रिक होगी कि जो सभी नंबरों के लिए, बस आज हमारा यही फंडा चल रहा है। अब आ गए हम सभी लोग दोस्तों ट्रिक नंबर 2 की तरफ। तो ट्रिक नंबर 2 क्या है दोस्तों, वीडियो बढ़िया लग रहा हो तो वीडियो को आप जरूर लाइक करें, मजा आ रहा हो तो लाइक जरूर करें। अब देखिए ट्रिक नंबर 2 हमारी क्या है। जैसे कि हम अभी स्क्वायर हमने सीखा कि ऐसे नंबरों का कि जिनकी एंडिंग 5 से हो, जिनका मतलब कि लास्ट वाला नंबर 5 हो। लेकिन अब ऐसी ट्रिक को सीखेंगे कोई भी नंबर आ जाए उसका स्क्वायर किस प्रकार से निकालेंगे। देखिए एकदम सिंपल सी साधारण सी ट्रिक है। देखिए मान लीजिए कि हमको किसका निकालना है, मान लीजिए हमको निकालना है 47 का, इसका हमको स्क्वायर निकालना है। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे पहले 7 का करेंगे, 7 7 49 हो जाएगा, और फिर उसके बाद 4 का करेंगे तो 4 चौक कितना होता है 16 हो गया। और फिर उसके बाद इन सभी नंबरों का जो भी दिख रहे हैं इन सभी नंबरों का आप क्या कर लीजिए, आपस में मल्टीप्लाई करा लीजिए, कितना हो जाएगा 7 चौक 28 और 28 दूना हो जाएगा दोस्तों हमारा 56। तो ये आ गया दोस्तों हमारा आंसर। जी हाँ दोस्तों, आंसर हमारा आ गया। बस इनको आप ऐड कर लीजिए, यहाँ पे 9 आ गया। और एक चीज़ थोड़ा सा आप यहाँ पे समझेंगे, एक यूनिट हम छोड़ के लिखेंगे, एक डिजिट पीछे से हम छोड़ के लिखेंगे, तब हम ऐड करेंगे, इसको आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पे 9 आ गया, 6 4 10 हो गया, एक इसको हम हासिल ले देंगे, 6 5 11 1 12 हो गया, 1 1 2 हो गया, यानी कि 22 0 9, यही हमारा आंसर है। अब इसी प्रकार से और करते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने ले लिया 51, 51 का हमको स्क्वायर करना है, तो 51 का स्क्वायर कैसे करेंगे, 1 का स्क्वायर करेंगे तो हमारा 1 आएगा। लेकिन दोस्तों, लेकिन आप यहाँ पे देखिए जिसका भी स्क्वायर करेंगे 2 डिजिट में करेंगे, और उससे ज़्यादा अगर मान लो एक डिजिट में आ रहा है तो हम उसके आगे 0 ऐड करेंगे, और मान लीजिए 3 आ जाता है तो क्या करेंगे, अभी आगे इसको देखते हैं। तो यहाँ पे 0 1 50 25 हो गया, और इसका आपस में गुणा कराइए, 5 1 5 और 5 दूना 10, यानी कि एक यूनिट छोड़ के आप जोड़ दीजिए 1 0 6 2, यानी कि 2601 इसका क्या आ गया, स्क्वायर आ गया। अब इसी प्रकार से और भी नंबरों का देखते हैं। मान लीजिए हम ले लेते हैं किसका, 83 का ले लेते हैं, ऐसे कोई भी नंबर ले लीजिए, तो कितना हो जाएगा, 3 त्रिक का 9, 2 डिजिट में हमने इसको कर लिया, और 8 अठाई 64 हो गया। 2 स्टेप आपका, 2 स्टेप 2 सेकेंड, और आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद हम इनका गुणा कराएंगे तो कितना हो जाएगा, 8 त्रिक 24 और 24 दूना 48, एक अंक छोड़ के आप जोड़ लीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा 9 8 4 4 8 6 68 89, ये इसका आंसर हो गया। अब इसी प्रकार से आप सभी लोग हमको 71 का स्क्वायर क्या होगा जल्दी से कमेंट करके हमको जरूर बताइए। अब इसके बाद देखिए दोस्तों, अब अगली ट्रिक पे हम चलते हैं। अगला जो हमारा ट्रिक होगा कि देखिए इसी प्रकार से भी है, वो और भी सरल है, इससे भी सिंपल है। जो हम अगली ट्रिक को लेकर आ रहे हैं वो ट्रिक हमारी क्या है कि दोस्तों हम स्क्वायर निकालेंगे, find the square of a number near 50, यानी कि जो 50 के पास होगा। तो यहाँ पे देखिए पहला नियर 50, हम यहाँ पे थोड़ी सी हेडिंग डालेंगे नियर 50, तो इसको हमको निकालना है। मान लीजिए हमारे पास है 47, 47 का हमको स्क्वायर निकालना है। 47 हमने पहला लिया भी है तो उससे आपको ज़्यादा जल्दी आसानी भी हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों 47 का क्या करेंगे, बस हम एक चीज़ ध्यान में रखेंगे, हम क्या याद करेंगे 25, क्या याद करेंगे 25, और हम कुछ नहीं जानते, क्या जानते हैं सिर्फ 25। आप यहाँ 25 लिख लिए, 25 लिख लिए। तो यहाँ पे आप क्या करना है, ये जो आपका लास्ट वाला नंबर है यानी कि 47 है, तो 47 का स्क्वायर हमको करना है। तो यहाँ पे एक चीज पहले क्या देखेंगे कि ये 50 से कितना कम है या 50 से कितना ज़्यादा है। तो ये कम है, 50 से कम है, 3 कम है, तो चाहे कम हो या ज़्यादा हो, अभी ज़्यादा वाला भी करवाऊंगा तो कम है, पहले आप उसका स्क्वायर कर लीजिए। तो 9 होता है, 3 का स्क्वायर 9 होगा, तो 2 डिजिट में हमेशा लिखेंगे तो 0 लगा के रखेंगे। अब यही जब हमने 3 इसका किया तो इसी 25 में से आप 3 को घटा दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पे 22 आ जाएगा, आप 22 लिख दीजिए। ये आपका ज़्यादा आसान हो गया। यहाँ पे देखिए हमने बताया हुआ है 47 का स्क्वायर कुछ इस स्टेप से 22 0 9 22 0 9 आंसर सेम आ रहा है। तो कौन सा आसान है भैया, आप कहोगे भैया यही वाला आसान है, तो आप इसी को फॉलो कीजिए। अब देखिए इसी प्रकार से देखिए इसमें हम किसका निकाला है, हमने 51 का निकाला है, नहीं तो थोड़ा एक कम का और कर लेते हैं, जैसे 45 का स्क्वायर कर लेते हैं।
आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता चलता जाएगा। तो यहाँ पे देखिए 45 का हम क्या करेंगे, यहाँ पे 25 हम जानते हैं, 25 यहाँ पे लिख लिया, 25 25 से कितना कम है, 5 कम है, तो 5 का स्क्वायर 25 होता है, 5 20 25 में से 5 कम करेंगे तो 20 आ जाएगा, 20 25 आ गया। अब यहाँ से आप पहले वाला भी बता सकते हैं जहाँ से हमने बताया था square of a number ending with 5। तो यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, 50 25 और 4 का गुणा 1 आगे वाली से 4 5 20, यहाँ से भी आपका आंसर सेम आ रहा है। अब ये तो हो गया कि जो 50 से कम वाला हमने देख लिया। अब भाई 50 से ज़्यादा होगा तब भी तो 50 के पास है, तो उसका वाला कैसे करेंगे आगे देखिए। यहाँ पे मान लीजिए हम ले लेते हैं, थोड़ा सा इसको रेज करते हैं, यहीं पे दो एग्जाम्पल हम आपको बताएंगे समझाएंगे। अब जैसे ले लीजिए हमारा पहला ही है 51, हम पहला 51 ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए 51 ले लीजिए, 51 का हमको स्क्वायर करना है तो हम क्या जानेंगे 25, तो 25 से सॉरी 50 से कितना ज़्यादा है 1, 1 का स्क्वायर कितना करेंगे 1 आएगा, दो डिजिट बनाने के लिए 0 ऐड कर देंगे। अब उसके आगे क्या करेंगे हम 25 के में से अब 1 हम जोड़ देंगे, ये 1 क्योंकि ये ज़्यादा है तो हमारा आ जाएगा 26, यानी कि 26 0 1। अब यहाँ से भी आप 51 का स्क्वायर देखिए 26 0 1, और यहाँ से भी 51 का स्क्वायर देखिए 26 0 1, जबकि ये वाले ज़्यादा आंसर। अब ये सब तो हम आपको बताने के लिए मेथड को इसको स्टेप को कर रहे हैं, आप इसको माइंड में जल्दी से अभ्यास अभ्यास करके इसी प्रकार से आप सभी लोग हमको 54 का स्क्वायर बताइए। अब आपको बताना है, हमको नहीं मालूम है इसका आंसर, आपको 54 को बताना है कि इसका स्क्वायर क्या होगा। अब इस प्रकार से तो अभी तक हमने क्या देखा, किस प्रकार से हम स्क्वायर निकालेंगे, हमने अभी तक कितनी ट्रिक को सीखा कि पहला कि एंडिंग विथ 5 से हो तो हम कैसे स्क्वायर निकालेंगे, और किस प्रकार से अगर हमारा नंबर कोई भी डिजिट हो, कोई भी नंबर चाहे एंडिंग हो या ना हो 5 से, उससे नहीं फर्क पड़ता, किसी भी नंबर का स्क्वायर किस प्रकार से निकालेंगे उसकी ट्रिक सीखी, और किस प्रकार से स्क्वायर निकालेंगे कि ऐसा नंबर जो 50 के करीब हो। दोस्तों अब हमने खेल लिया बहुत स्क्वायर स्क्वायर, अब खेलेंगे हम मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई। तो दोस्तों अभी तक स्क्वायर की ट्रिक को जाना, अब जानेंगे मल्टीप्लाई का भी बहुत रोल है आपकी कैलकुलेशन में। तो कैलकुलेशन में किस प्रकार से फास्ट करें मल्टीप्लाई के प्रश्नों को, तो देखिए दोस्तों हमारा जो पहला होगा वो हमारा ये होगा कि मल्टीप्लिकेशन होगा जो कि 100 के करीब होगा, ऐसे नंबरों का मल्टीप्लिकेशन जो कि क्या होगा नियर 100 होंगे। अब जैसे दोस्तों हमको इसने क्या नंबर दे दिया, इसने हमको दे दिया 104 का गुणा कीजिए 102 में, तो आप भैया मल्टीप्लाई कराइए। अगर बेसिक से कराएंगे कितना होगा, 3 स्टेप इसका जाएगा, एक जोड़ेंगे यानी कि कुल मिला के हो गए 4। अब टाइम सोच लीजिए कितना ज़्यादा लगेगा, और जो मैं बताने वाला हूँ कॉन्सेप्ट, जो ट्रिक बताने वाला हूँ उसको क्या होने वाला है उसको देखिए आप। यहाँ पे देखिए 100 से दोनों के दोनों नंबर ज़्यादा है, नियर हम 100 चल रहे हैं, तो पहले हम ज़्यादा वाला देखेंगे कि जो 100 से ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा है, 4 ज़्यादा है, ये कितना ज़्यादा है, 2 ज़्यादा है, इसका आपस में गुणा कराइए 4 दूना 8। और जिस प्रकार से स्क्वायर में हम डबल डिजिट ले रहे थे उसी प्रकार से यहाँ पर भी इसको डबल डिजिट में कन्वर्ट कर देंगे। अब इसके बाद देखिए आप तिर्यक ऐड कर लीजिए, देखेंगे दोनों में सेम आएगा, चाहे 102 में 4 को जोड़िए तब भी 106 आएगा, चाहे 104 में 2 को जोड़िए तब भी हमारा 106 ही आएगा। आप 106 लिख दीजिए और ये आंसर, जी हाँ दोस्तों आंसर आपका आ चुका है। आप यहाँ पे कैलकुलेटर से भी कर लीजिए, आपका कैलकुलेटर से भी फास्ट कैलकुलेशन यहाँ पे हो रहा है। 2 सेकंड 2 स्टेप, हमारा यही फंडा है, 2 सेकंड 2 स्टेप आपका आंसर आ गया। अब इसी प्रकार से अगले पे चलेंगे। मान लीजिए आपको यहाँ पे 103 दे दिया, 102 दे दिया, तो इसका आप मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? अरे कहेंगे भैया देखिए इस 100 से कितना ज़्यादा है, 3 ज़्यादा है, ये 2 ज़्यादा है, आपस में मल्टीप्लाई कराएंगे, 3 दूना 6, डबल डिजिट बनाएंगे। अब इसी प्रकार से इसका हम ऐड कर लेंगे किसी को भी, तो 103 में 2 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 105 हो जाएगा, और चाहे 102 में 3 को जोड़ो तब भी 105 और 0 6 इसका आंसर हो गया। अब बोलेंगे कि भैया ये क्या बड़े नंबरों का भी हो सकता है, तो जरूर हो सकता है। जैसे कि आप देख लीजिए 110 और 114, इसका मल्टीप्लाई आप ले लीजिए, कोई भी नंबर ले लीजिए, ये कितना ज़्यादा है, 10 ज़्यादा है, ये कितना ज़्यादा है भैया, ये आपका ज़्यादा है 14, तो इनका मल्टीप्लाई कराएंगे आएगा 140। लेकिन यहाँ पे 2 डिजिट ही लेके चलेंगे, एक वाला हम दे दिए इसको कैरी, इसको दे दिए कैरी, अब इसमें हम जोड़ देंगे। तो अब देखिए किसी में भी हम आप ऐड कर लें तो 110 में 14 को ऐड करेंगे आ जाएगा 124, और 124 में 1 जोड़ेंगे 125, ये आपका आंसर आ गया 125 40। अभी तक तो हमने देखा ऐसे नंबरों का स्क्वायर कि जो कि क्या है, जो कि हमारे ज़्यादा है 100 से। अब देखेंगे उन नंबरों का मल्टीप्लाई जो कि 100 से कम है, वो भी तो भाई आसपास में ही आएंगे 100 के। तो देखिए जैसे हम ले लिए 98 और यहाँ पे ले लिए 97, इनका मल्टीप्लाई करके बताओ भैया। तो बेसिक से करोगे ज़्यादा टाइम लगेगा, आप यही ट्रिक सेम फंडा यही यूज़ कीजिए। क्या ये अब देखेंगे 100 से कितना कम है, ये 100 से 2 कम है, ये 3 कम है, आपस में मल्टीप्लाई 2 डिजिट बनाएंगे तो 0 6 लिखेंगे। अब इसमें आप इसको या तो घटा दीजिए या इसमें इसको घटा दीजिए, तिर्यक ही घटाना है। तो 98 में से 3 घटाएंगे तब भी 95 आएगा, और 97 में से 2 घटाएंगे तब भी 95 आएगा, तो 95 0 6 इसका राइट आंसर हो गया। अब इसी प्रकार से देख लीजिए 94 और 96 का गुणा, तो ये कितना कम है भैया, आप कहोगे 6 कम है, ये कितना कम है आप कहोगे 4, तो 6 6 24, 2 डिजिट में पहले ही है, चाहे इसमें से इसको घटा दीजिए चाहे इसमें से इसको घटा दीजिए, 94 में से 4 घटाएंगे आसान है, 90 आ जाए, 90 24 आ गया। ये हो गया हमारा कि ऐसे नंबरों का मल्टीप्लाई जो कि 100 के करीब हैं। तो अब आप कहोगे भैया कि आप ऐसी ट्रिक बताइए कि जो सभी नंबरों का मल्टीप्लाई कर दे, तो जी उसके लिए भी जरूर ट्रिक है। आप लीजिए 2 सेकंड 2 स्टेप, आपका आंसर आ गया, उसमें भी यही ट्रिक। तो दोस्तों देखिए हमारे पास कोई भी नंबर आ गया जिसमें कोई ही कोई कड़ी नहीं बन रही है, किसी का किसी से रिलेशन नहीं है। यहाँ पे तो मान लो हमारी कड़ी बन रही थी कि वो 100 के पास, 100 के पास था या 100 से ज़्यादा था या 100 के कम था, लेकिन अब ऐसे नंबरों का हम स्क्वायर किस प्रकार से करें कि जिनमें हमारी कोई कड़ी बन ही नहीं रही है। कि जैसे कि वो एक यहाँ से ले लिया, एक दूसरे, एक सुल्तानपुर से ले लिया, एक कहीं दूसरे जगह से ले लिया, तो आप देखिए कैसे हो गया।
जैसे कि हम आपको नंबर क्या कराना है, 41 गुणे कराना है 24। अब इसमें कोई कड़ी बैठ ही नहीं रही है तो कैसे करेंगे? तो आप इसलिए नहीं करेंगे भैया बेसिक वाला करेंगे, कोई नहीं काम करेगा। देखिए कैसे काम करेगा। आप गुणा कराइए 4 और 1 का, 4 एकन्नम 4 होता है, 4 एकन्नम 4 होता है, आपने 4 को लिख लिया। फिर उसके बाद आप क्या कराएंगे, इसके बाद देखिए इसके बाद का स्टेप कराइए तिर्यक गुणा, यानी कि 4 है, 1 है, 2 है, 4 है, 4 का गुणा 4 में, 2 का गुणा 1 में, कितना हो जाएगा, 4 चौक 16 हो जाएगा और 2 एकन्नम 2, इनको ऐड करना है तो 16 2 18, 18 का हम क्या लिखेंगे यहाँ पे 8, 1 हम देंगे कैरी, तो ये कितना हो जाएगा। अब इसका मल्टीप्लाई करा दीजिए तो 2 चौक 8 1 9, यानी कि इसका आंसर अगर आप देखेंगे तो इसका आंसर आपका 984 हो गया। अब इसी प्रकार से हम सभी लोग अगले का आंसर देखते हैं। अगले का आंसर हमारा क्या होगा, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। 984 आप कैलकुलेटर के माध्यम से भी इसको करके देख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमने लिया हुआ है दोस्तों वो 41 और 53 लिया है। हमने क्या लिया, कोई भी क्वेश्चन ले लिया, 41 53 कोई मानी बात है, कोई भी ले लो, 71 10 ले लो या 71 25 ले लो। लो 71 25 हमने ले लिया, 10 होता तो बड़ा जल्दी हो जाता, तो इसमें एक जीरो बढ़ जाता, कोई मतलब नहीं। तो हम क्या कराएंगे, 5 एकन्नम 5 लिखा। अब तिर्यक गुणा 7 पचे 35 और 2 एकन्नम 2, यानी कि आ गया 37। 37 का लिखेंगे 7, हासिल कितना आ गया, 3 आ गया। और अब इसका मल्टीप्लाई करा दीजिए तो 7 दूनी 14, 14 3 हो गया हमारे पास 17, यानी कि 17 75, ये इसका राइट आंसर हो गया। अब इसी प्रकार से कोई भी और भी बड़ा नंबर ले लीजिए, मान लीजिए ले लिया हमने 98 और 43, इसका गुणा कराइए, कोई कड़ी बैठ रही है, कोई चीज बैठ, यहाँ से कोई रिलेशन बन रहा है, नहीं बन रहा है, तब भी आपका आंसर आ रहा है। एक बार फिर से आपके लिए हम अच्छे से समझा रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले इन दोनों नंबरों का गुणा कराइए, तो 8 त्रिक 24, 24 का 4, अब 2 कैरी जाएगा तो 2 यहाँ पे आप लिख लीजिए, तो 9 त्रिक 27 और 4 8 चौक 32, यानी कि 7 2 9, 9 2 11, 1 3 2 5 1 6, 61 आ गया। 61 का लिखेंगे 1 और 6 अभी फिर कैरी जाएगा तो 9 चौक 36 और 36 में जब 6 को ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 42, यानी कि 42 14 इसका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों ये थी हमारी 7 ट्रिक कैलकुलेशन की, जिसकी मदद से आप अपनी मैथ की कैलकुलेशन स्पीड बढ़ा सकते हैं। बस आपको क्या करना है, अब आपको अभ्यास करना है। जिस प्रकार से आप जितना ज़्यादा अभ्यास करेंगे, अपने आप से ही नंबर ले लीजिए, अपने आप से खुद स्टूडेंट बन जाइए, खुद टीचर बन जाइए, खुद एग्जामिनर बन जाइए, तो जिससे आपका क्या होगा, खुद चेक कीजिए, खुद प्रश्नों को लीजिए, तो इससे आपको पता चलेगा आपकी स्पीड कैसे बढ़ रही है। कुछ दिनों के बाद आपको खुद एहसास होगा इस बात का कि हमने किस प्रकार से अपनी कैलकुलेशन की स्पीड को बढ़ाई है। अभ्यास करेंगे तभी आपकी स्पीड बढ़ेगी। ट्रिक फार्मूले तो आपको पता ही है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए वीडियो यहीं तक था दोस्तों, ये जो आज का हमारा था। वीडियो बढ़िया लगा हो वीडियो को लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें इसी प्रकार की मज़ेदार ट्रिक के लिए कि उनको भी इस प्रकार का पता चले कि ट्रिक ऐसी भी होती हैं। तो अब देखिए दोस्तों, चैनल पर अगर अभी आप नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें इसी प्रकार की नई नई वीडियो के लिए। मिलते हैं आप सभी लोगों को वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में, लेकिन उसके पहले दोस्तों आप सभी लोग जो अभी तक सीखे हो इसका फीडबैक जरूर दीजिए कि हमें सही में से समझ में आया है कि नहीं आया है या कोई कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में नहीं आया। और दोस्तों जो हमने सीखा है उसके लिए आप सभी लोगों के लिए होमवर्क है। पहले हमने क्या सीखा था स्क्वायर, तो आप पहले क्या सीखिए, 55 का स्क्वायर बताइए, 53 35 का स्क्वायर बताइए। अब इन सभी चीज़ों का स्क्वायर आपको बताना है, 78 का बताना है स्क्वायर, 112 का स्क्वायर बताना है, और मल्टीप्लाई किन किन नंबरों का करना है ये देखिए आपके होमवर्क यहाँ से चल रहे हैं। मल्टीप्लाई आपको कराइए 42 गुणे 54, सॉरी यहाँ पे गुणा रहेगा यहाँ पे, फिर उसके बाद 43 गुणे 52, और एक वैसे बता देता हूँ 100 से कम वाला का, यानी कि 98 और गुणे 92। इन सभी प्रश्नों का आंसर कितने हो गए, 7 प्रश्न हैं। इन सभी का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर करके बताएं, तो मैं समझ जाऊंगा कि आप सभी लोगों को वीडियो अच्छे से समझ में आया। मिलते हैं दोस्तों वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। जय हिंद, वंदे मातरम।